हेलो फ्रेंड, kitchenkaswad में आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के लिए बिना ब्रेड से बर्गर बनाने वाली हूँ, जिसको बनाना बहुत आसान है। ये घर में बहुत आसानी से झटपट बन करके तैयार भी हो जाती है और एक बार आप इस बर्गर को खा लेंगे तो आप मार्केट वाला बर्गर भूल जाएंगे, इतनी मेरी गारंटी है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे हमने गैस पर कढ़ाई रख दिया है, उसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। तेल जब अच्छा सा गर्म हो जाएगा फिर हम उसमें डालेंगे जीरा, बारीक कटा हुआ अदरक, साथ में बारीक कटा हुआ प्याज और यहाँ पे तीखेपन के लिए हम थोड़ी सी हरी मिर्च डाल देते हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। अब प्याज को हमें हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है। जैसे ही प्याज भुन जाएगा अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। तो यहाँ पे सबसे पहले हम डाल देंगे हल्दी पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, साथ में हमने यहाँ पे लिया है आमचूर पाउडर और एक बार इन सारे मसालों को अच्छे तरीके से हम मिक्स कर देते हैं। मसालों को मिक्स करने के बाद अब हमने यहाँ पे लिया है गरम मसाला और गरम मसाला डालकर भी हम एक बार इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं, क्योंकि मैं पहले मसाला डालना भूल गई थी। तो सारे मसालों को एक बार अच्छी तरीके से गैस की फ्लेम को लो करते हुए भून लेंगे। यहाँ पे हमने लिया है सात से आठ उबले हुए आलू, जिसको हमने अच्छे तरीके से मैश कर लिया था और इसको थोड़ी देर के लिए रख दिया था ताकि आलू जो हमारे अच्छे तरीके से ठंडे हो जाए और ये थोड़ा सा थिक भी हो जाए। और आलू डालने के बाद अब हम इसको अच्छे तरीके से भून लेंगे। तो ये देखिए हमने मसाला भून लिया है, इसमें हमने थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल दिया था। अब यहाँ पे हमने एक बाउल लिया है, उसमें हम लेंगे सूजी। तो यहाँ पे हम ले रहे हैं दो कप सूजी और दो कप सूजी के लिए हम यहाँ पे ले रहे हैं एक कप दही। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी से मेज़र किया है, आप चाहे कप कटोरी कुछ भी ले सकते हैं, लेकिन जो माप लीजिएगा वो माप एक ही होना चाहिए। और उसके बाद इसको एक बार अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। फिर जितनी आवश्यकता होगी इसमें हम उतना पानी डालेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम एक कप पानी ले रहे हैं और पानी पूरा हम इसमें डाल देंगे। और ये डिपेंड करता है आपकी सूजी के ऊपर कि आपकी सूजी मोटी वाली है या पतली वाली है, तो जितनी आवश्यकता होगी आपको उतना ही पानी इसमें डालना है। पानी डालने के बाद अब हम यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक डाल देते हैं। तो नमक हमें एक हिसाब से डालना है, थोड़ा सा कम ही डालिएगा क्योंकि हमने आलू वाले बैटर में भी नमक डाला हुआ था। इसको ढक करके दस मिनट के लिए रेस्ट पर रख देते हैं। दस मिनट बाद हम अपना ये सूजी चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए सूजी बहुत अच्छे तरीके से फूल गई है। तो अभी हमें इसमें थोड़ा सा पानी कम लग रहा है, तो अब हम इसमें लगभग दो टेबलस्पून के करीब पानी और डाल देते हैं। पानी डालने के बाद एक बार फिर से हम पानी को सूजी में अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए ये सूजी वाला बैटर हमारा बन करके तैयार हो गया है। अब हमने यहाँ पे तीन कटोरियाँ ली हुई हैं। कटोरी हमारी एकदम सेम साइज़ की होनी चाहिए और जिसका तला एकदम चिकना होना चाहिए, हमें ऐसी ही कटोरी चाहिए। और कटोरी में हम ऑयल डाल लगा करके इसको अच्छे तरीके से ग्रीस कर लेते हैं। तो आप जो भी ऑयल खाने में यूज़ करते हैं उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है।
और सभी कटोरियों में हम अच्छे तरीके से ऑयल को ऊपर से नीचे तक ग्रीस कर देंगे ताकि जब हम इस बैटर को, सूजी वाले बैटर को इस कटोरी में डालें तो लास्ट में आसानी से निकल जाए। अब हमने यहाँ पे इनो सॉल्ट लिया है और इनो को हम सूजी वाले बैटर में डाल देते हैं। अगर आपके पास इनो नहीं है तो आप इसकी जगह पे खाने वाला सोडा यानी मीठे सोडे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। एक बार इनो को इसमें मिक्स कर देंगे और उसके बाद इस बैटर को हम डाल देंगे कटोरी में। और हमें इसको पूरा नहीं भरना है, बस आधा आधा ही हमें इसको भरना है ताकि जब हमारी सूजी पक करके फूलेगी तो ये ऊपर तक आ जाएगी। टैप टैप करते हुए कटोरी को हमें सेट कर लेना है और इसी तरीके से सभी कटोरियों में हम सूजी वाले बैटर को भर करके तैयार कर लेते हैं। इधर गैस पर कढ़ाई में हमने पानी पहले ही रख दिया था और हम सभी कटोरियों को एक साथ उसमें रख देते हैं। अगर आपके पास स्टैंड है तो आप स्टैंड पर भी इसको रख सकते हैं। और 10 मिनट के बाद हम इसको चेक करेंगे तो ये देखिए चाकू हमारी एकदम क्लीन आई है, तो यानी कि ये हमारा सूजी वाला बैटर जो है ये पक करके तैयार हो गया है। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं बाहर और सभी कटोरियों को रख देते हैं हम अच्छी तरीके से ठंडा होने के लिए। और उसके बाद हम उसमें फिर से दूसरा बैच रख करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए ये ठंडी हो गई है और हम चाकू से इसके किनारे को थोड़ा सा अलग करेंगे। और इसके बाद इसको निकालने के लिए एक प्लेट लेंगे और इसको उल्टा करेंगे, हाथों से थोड़ा सा टैप टैप करेंगे और ये देखिए बहुत आसानी से ये हमारा बैटर जो है निकल करके तैयार हो गया है। और आप देख सकते हैं ये देखने में एकदम बर्गर वाले ब्रेड जैसा लग रहा है ना। तो चलिए इसको हम बीच से एक बार कट कर लेते हैं। तो ये लीजिए इसको हमने बीच से कट करके अलग कर लिया है और इसी तरीके से हम अपने सभी पीसों को कट करके अलग कर लेते हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं अपनी गैस की तरफ। तो गैस पर हमने एक पैन पहले ही रख दिया है और उसमें हम डाल देते हैं सरसों का तेल और तेल को हल्का गर्म होने देंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे सफ़ेद तिल। तिल डालने के बाद अब जो ये हमने सूजी वाले पीस को कट करके रखा था उसको हम डाल देंगे। तो एक बार जितना आपके पैन या कढ़ाई में आ सके आप उतना ही इसको रखिए और दोनों साइड से अच्छे तरीके से हमें थोड़ा सा इसको भूनते हुए इसको ऊपर से गोल्डन ब्राउन कर लेना है। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, लगभग एक से दो मिनट में ही ये हमारा बैटर जो है वो अच्छे तरीके से पक जाता है। तो चलिए अब हम इसको बाहर निकाल लेते हैं। तो लीजिए हमारा बर्गर बन करके तैयार है, बर्गर वाला ब्रेड। अब हम इसके लिए इसकी स्टफिंग तैयार करते हैं। तो चलिए अब हम बर्गर तैयार करते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पे पहला पीस ले लिया है, उसके ऊपर हम लगा देंगे टोमेटो केचप। फिर हमने ये दूसरा वाला पीस ले लिया है और इसके ऊपर हम लगा देंगे हरी वाली चटनी। अगर आपके पास धनिया वाली चटनी है तो आप उसे भी लगा सकते हैं। यहाँ पे मैंने ग्रीन चिली सॉस लिया है और ये जो आलू वाला बैटर है इसको हम अच्छे तरीके से रख देंगे। एक टमाटर का पीस और एक प्याज का पीस, थोड़ा सा हरा धनिया हम इसके ऊपर डाल देते हैं। आपके पास पत्ता गोभी है तो आप उसको भी डाल सकते हैं। और उसके बाद ये लीजिए हमारा बर्गर का पहला वाला पीस बन करके तैयार हो गया है। तो चलिए इसी तरीके से हम अपना दूसरा वाला पीस भी बना करके तैयार कर लेते हैं। तो है ना कितना आसान बनाना ये रेसिपी।
और एक बार आप इस रेसिपी को बच्चों को बना करके खिलाइएगा, यकीन मानिए मेरी गारंटी है बच्चे खा करके बिल्कुल भी नहीं बता पाएंगे कि आप इनको बिना ब्रेड के बनाया है। और ये घर पर बनी होती है तो ये हेल्दी भी होता है और टेस्टी भी होता है और ये बहुत जल्दी बन करके तैयार भी हो जाती है। तो चलिए मैं अब, अब यहाँ पे एक स्टिक लगा देती हूँ ताकि ये अलग ना हो और अब हम इसको कट करके आपको दिखा देते हैं। I hope friends आप सभी को मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो। तो आप सभी इस रेसिपी को कब बना रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।